समाज द्वारा विज्ञान को महत्व दिया जाता है, क्योंकि वैज्ञानिक ज्ञान के प्रयोग से कई बुनियादी मानवीय जरूरतों को पूरा करने और जीवन स्तर में सुधार करने में मदद मिलती है। कैंसर का इलाज और ऊर्जा का एक स्वच्छ रूप से खोजना केवल दो सामायिक उदाहरण हैं। इसी तरह, विज्ञान को अक्सर आर्थिक विकास को चलाने के रूप में जनता के लिए उचित ठहराया जाता है, जिसे सार्वजनिक वित्त पोषण के लिए निवेश पर वापसी के रूप में देखा जाता है। पिछले कुछ दशकों के दौरान, हालाँकि, विज्ञान का एक और लक्ष्य उभरा है, प्राकृतिक संसाधनों की निरंतरता और स्वयं मानव की निरंतरता की गारंटी के लिए तर्कसंगत रूप से उपयोग करने का एक तरीका खोजना, एक प्रयास जिसे वर्तमान में स्थिरता के रूप में जाना जाता है। वैज्ञानिक अक्सर इन और इसी तरह के तर्कों का उपयोग करके अपने काम को सही ठहराते हैं। वर्तमान में व्यक्तिगत स्वास्थ्य और लंबी जीवन प्रत्याशा, तकनीकी उन्नति, आर्थिक लाभ या स्थिरता से जुड़े हुए हैं, ताकि धन को सुरक्षित किया जा सके और सामाजिक स्वीकृति प्राप्त की जा सके। वे बताते हैं कि आज हम जिन उपकरणों, तकनीकों और दवाओं का उपयोग करते हैं, उनमें से अधिकांश उत्पाद या अनुसंधान उप उत्पाद हैं, पेन से लेकर रॉकेट तक और एस्पिरिन से लेकर अंग प्रत्यारोपण तक। वैज्ञानिक ज्ञान के इस प्रगतिशील अनुप्रयोग को आइजैक असिमोव की पुस्तक chronology of science and discovery में कैद किया गया है, जो खूबसूरती से वर्णन किया गया है कि आग की खोज से लेकर बीसवीं शताब्दी तक विज्ञान ने दुनिया को कैसे आकार दिया है। हालाँकि विज्ञान का एक और अनुप्रयोग है जिसे बड़े पैमाने पर नजरअंदाज किया गया है, लेकिन इसमें वर्तमान शिक्षा में मानवता के सामने आने वाली चुनौतियों का समाधान करने की बहुत अधिक क्षमता है। यह गंभीरता से विचार करने का समय है कि कैसे विज्ञान और अनुसंधान समाज के सभी स्तरों पर शिक्षा में योगदान दे सकते हैं, न केवल अधिक लोगों को अनुसंधान में संलग्न करने और उन्हें वैज्ञानिक ज्ञान के बारे में सिखाने के लिए, बल्कि महत्वपूर्ण रूप से उन्हें इस बात की बुनियादी समझ प्रदान करने के लिए कि विज्ञान ने दुनिया और मानव सभ्यता को कैसे आकार दिया है। शिक्षा अगले दशकों में विज्ञान का सबसे महत्वपूर्ण अनुप्रयोग बन सकती है। यह गंभीरता से विचार करने का समय है कि कैसे विज्ञान और अनुसंधान समाज के सभी स्तरों पर शिक्षा में योगदान दे सकते हैं। नागरिकों की अधिक और बेहतर शिक्षा, नई प्रौद्योगिकियों के निष्पक्ष और टिकाऊ अनुप्रयोग के बारे में सूचित बहस और निर्णय लेने में भी सक्षम होगी, जो सामाजिक असमानता और वैज्ञानिक खोजों के दुरुपयोग जैसी समस्याओं को दूर करने में मदद करेगी।
उदाहरण के लिए, एक व्यक्ति कल्याण और जीवन प्रत्याशा में वृद्धि को एक सकारात्मक लक्ष्य के रूप में देख सकता है और खाद्य आपूर्ति और स्वास्थ्य संसाधनों से संबंधित असमानता की वर्तमान समस्याओं पर विचार नहीं करेगा। हालाँकि, यह देखते हुए कि विज्ञान शिक्षा को संबोधित करना चाहिए कि हम मानव स्थिति में सुधार के लिए वैज्ञानिक ज्ञान को कैसे लागू करते हैं, यह सवाल उठता है कि क्या विज्ञान अनुसंधान पूरी तरह से मानवीय जरूरतों को सेवा में होना चाहिए, या क्या वैज्ञानिकों को अपने लिए ज्ञान का पीछा करने की स्वतंत्रता बरकरार रखनी चाहिए या नहीं। खातिर यद्यपि अंतिम आवेदन की दृष्टि से उन्नीस सौ उनतालीस में ब्रिटिश भौतिक विज्ञानी जॉन डी बर्नाल की पुस्तक the social function of science के प्रकाशन के बाद से इस प्रश्न पर गर्मा-गर्म बहस हुई है। बर्नाल ने तर्क दिया कि विज्ञान को सामान्य मानव जीवन की भौतिक आवश्यकताओं को पूरा करने में योगदान देना चाहिए और इसे केंद्रीय रूप से नियंत्रित किया जाना चाहिए। राज्य की उपयोगिता को अधिकतम करने के लिए वह मार्क्सवादी विचारों से काफी प्रभावित था। प्राणी विज्ञानी जॉन आर बेकर ने बर्नालिस्टिक दृष्टिकोण की आलोचना की, विज्ञान की उदार अवधारणा का बचाव किया, जिसके अनुसार वैज्ञानिक अनुसंधान द्वारा ज्ञान की उन्नति का अपने आप में एक अंत के रूप में मूल्य है। इस दृष्टिकोण को मुक्त विज्ञान दृष्टिकोण कहा गया है। विज्ञान अपने सार में ज्ञान इकट्ठा करने का एक उपकरण है। जब हम ज्ञान इकट्ठा करने के लिए वैज्ञानिक पद्धति का उपयोग करते हैं तो हम उसे विज्ञान कहते हैं। वैज्ञानिक पद्धति मुख्य रूप से दो बातों पर निर्भर करती है: सांख्यिकीय रूप से मान्य प्रयोग और निष्कर्ष निकालने के लिए पुष्टि किए गए अवलोकन। इसके अलावा और भी बहुत कुछ है, लेकिन सांख्यिकीय रूप से मान्य प्रयोगों और पुष्टि की गई टिप्पणियों की सुंदरता यह है कि वे अधिकांश भाग के लिए दोहराने योग्य हैं। विज्ञान के लाभ। विज्ञान और प्रौद्योगिकी के माध्यम से जीवन सरल और आरामदेह हो गया है। यात्रा आसान और तेज हो गई है। संचार आसान, तेज और सस्ता है। प्रौद्योगिकी के उदय के साथ जीवन स्तर में सुधार हुआ है। कई नई तकनीकों का उपयोग करके मानव जाति उन्नत हो गई है। विज्ञान और प्रौद्योगिकी के विकास के कारण असंभव काम भी संभव हो गया है। विज्ञान और प्रौद्योगिकी के कारण जटिल कार्य और कार्य मानव के लिए सरल और सुविधाजनक हो गए हैं। विज्ञान के कारण जीवन सरल और सुरक्षित है। विज्ञान के नुकसान। आविष्कार का दुरुपयोग किया गया और मनुष्य द्वारा हानिकारक उद्देश्यों के लिए उपयोग किया गया। विज्ञान का प्रयोग कर मनुष्य अवैध कार्य करते हैं। नई तकनीकी जैसे सेलफोन, आईपैड आदि का बच्चों पर बुरा प्रभाव पड़ता है।
अपने हिंसक मिशन के लिए आतंकवादी उन्नत तकनीक का इस्तेमाल करते हैं। परमाणु शक्ति और परमाणु बम के उत्पादन से कई खतरनाक रोग जैसे त्वचा रोग आदि विकसित होते हैं। सेल फोन का कंपन दिल की विफलता और मस्तिष्क रोग को ट्रिगर करता है। औद्योगिक प्रौद्योगिकी ने मनुष्य को प्रभावित करने के साथ साथ परमाणु ऊर्जा के कारण पौधों और जीवों को भी प्रभावित किया है। औद्योगिक प्रौद्योगिकी के विकास के कारण प्राकृतिक सुंदरता लुप्त होती जा।